Good morning friends, मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है सूखते हुए bougainvillea plant को किस तरीके से बचाया जा सकता है। सबसे पहले मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा फ्रेंड्स कि अगर आप लोगों ने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप लोग मुझे फेसबुक और Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से मुझे फॉलो कर सकते हैं। मैं वहाँ पे भी रेगुलर अपडेट्स डालता रहता हूँ। तो दोस्तों, ये जो मेरे सामने आप bougainvillea का प्लांट देख रहे हैं, इसके बारे में मैंने एक केयर की वीडियो भी बनाई है जिसमें ये बहुत ही अच्छे तरीके से ब्लूमिंग कर रहा था। बहुत अच्छे सारे पिंक कलर के फ्लावर आ रहे थे bougainvillea के इसमें। उसके बारे में मैंने वीडियो बनाई हुई है, मैं आपसे शेयर करूँगा। इस पोजीशन में लाने के लिए मैंने अपने bougainvillea को जानबूझ के स्ट्रेस में डाला। मैंने इसको कम से कम 2.5 हफ्ते तक पानी नहीं दिया था और मैं देखना चाहता था ये कि कितना सर्वाइव कर सकता है ये पौधा, कितना ज़्यादा ये इसमें ताकत है सर्वाइव करने की बिना पानी के, क्योंकि ये ट्रॉपिकल प्लांट है, इसको सन की तो पूरी ज़रूरत होती है, इसको पानी की भी बहुत ज़रूरत होती है। लेकिन मैंने बहुत सारे bougainvillea रोड साइड पे लगे हुए देखे हैं जो कभी कभी पानी ना मिलने की वजह से सूख जाते हैं, लेकिन जैसे ही उनमें पानी की बौछार आती है, पहली बारिश पड़ती है या वैसे किसी भी सीज़न में बारिश आती है तो वो एकदम से हरे भरे हो जाते हैं। तो मैं वो टेस्ट करना चाहता था, इसको जानबूझ के स्ट्रेस में डाला मैंने और आप देख रहे हैं जैसे इसने अपनी सारी की सारी लीव्स झड़ गई है, इसकी सारी की सारी लीव्स झड़ गई हैं। और वो इसीलिए झड़ी है, इसका जो प्राइमरी रीज़न है वो इसी के लिए कि मैंने इसमें पानी नहीं दिया। तो पानी ना मिलने की वजह से देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, आपके bougainvillea प्लांट को क्या होगा, ये सारी की सारी लीव्स इसने झाड़ दी हैं, क्योंकि जब प्लांट को पानी नहीं मिलता तो उसकी जो लीव्स होती हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी फ्लो नहीं कर पाता, वो अपने खाना इधर उधर नहीं पहुंचा पाता, खाना ढंग से नहीं बना पाता। तो अभी ये पौधा आप अगर सूखने से आपको कई लोग ये मानेंगे कि ये पौधा मर रहा है, लेकिन ये एक्चुअली मर नहीं रहा है, ये बस अपनी एनर्जी को सेव कर रहा है, क्योंकि इसको मैंने पानी बहुत कम दिया है 2-3 हफ्ते से। अब लेकिन अब मैं इसको पूरी केयर कर रहा हूँ। मैंने इसमें ऑर्गेनिक कंपोस्ट भी डाल दिया है, काउ डंग डाल दी है मैंने इसमें, और मैं इसको कल सुबह अच्छे से वाटर करूँगा और उसके बाद मैं इसका सेकंड अपडेट भी डालूँगा कि ये किस तरीके से एक बार फ्रेश ब्लूम कर जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप, ये छोटी छोटी लीव्स इसकी ग्रो कर रही हैं। ये इसलिए छोटी छोटी लीव्स इसलिए हैं, अगर मैं पानी इनको अभी भी ना दूँ तो ये छोटी लीव्स कभी भी बड़ी नहीं होंगी, क्योंकि ये प्लांट जो है अभी अपनी एनर्जी सेव कर रहा है। तो अगर आप और पास जाएंगे, ये छोटे छोटे अपने फ्लावर भी बना रहा है। ये देखिए, ये छोटा सा bougainvillea का फ्लावर है और ये पूरा प्लांट है। किस तरीके से इसकी हालत होती है। अगर मेरे को बहुत सारे व्यूअर्स मेरे पूछते हैं कि अगर हम अपने पौधों को टाइम से पानी ना दें तो क्या होगा। bougainvillea एक ऐसा प्लांट है जहाँ पे आपको रेगुलरली हर दूसरे दिन इसको पानी देना ही देना है, अगर आप इसमें अच्छी ब्लूमिंग चाहते हैं तो। वैसे ये 12 महीने काम करने वाला, चलने वाला पौधा है और गर्मियों में इसका खास ध्यान रखना पड़ता है आपको पानी का और जो ऑर्गेनिक कंपोस्ट आप डालते हैं। वैसे ये बहुत ही हार्ड प्लांट है, आप देख सकते हैं मैंने इसको इतना स्ट्रेस में डाला लेकिन फिर भी ये सर्वाइव कर जाएगा। मैं सेकेंड अपडेट देखूंगा इसका एक कितने दिन में अच्छे से ब्लूम करता है। इसको थोड़ी सी प्रून भी करनी पड़ेगी, इसकी जो ब्रांचेज हैं ये जो एक्स्ट्रा ब्रांचेज है जहाँ पे ऑलरेडी फूल आ चुके होते हैं उनको आप प्रून कर दीजिए। यहाँ पे जैसे अगर ये ब्लूम भी करेगी तो इसके बाद फिर फूल नहीं आएंगे, तो मैं यहाँ से इस ब्रांच को और यहाँ से इस ब्रांच को प्रून कर दूंगा, काट दूंगा, ताकि जो एनर्जी है वो जल्दी जल्दी फ्लो हो और ज़्यादा से ज़्यादा आगे ब्रांचेस को ना मिल सके। तो ये थी हमारी वीडियो दोस्तों कि हम bougainvillea plant को स्ट्रेस में डाला मैंने और जो मरता हुआ bougainvillea plant है उसको हम कैसे सेव कर सकते हैं। तो आप इसको रेगुलर इंटरवल्स पे पानी दीजिए, महीने में एक बार गोबर खाद डालिए और ऑफ सीज़न में इस बार इसको प्रून कर दीजिए ताकि अगले फ्लावरिंग सीज़न में इसकी अच्छे से ग्रोथ हो। तब तक के लिए बने रहिए दोस्तों, अपना ध्यान रखिए। Thank you और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। Bye bye.